कांग्रेस ने क्यों कराई नरेंद्र मोदी के खिलाफ विशेषाधिकार हनन की शिकायत दर्ज? संसद के अंदर क्यों राहुल गांधी से पूछी जा रही है उनकी जाति? आखिर भाजपा सांसद anurag thakur ने राहुल गांधी को लेकर ऐसा क्या बोल दिया है जिसके बाद उसे संसद की कार्रवाई से हटा दिया गया? सदन में कांग्रेस और बीजेपी के बीच ऐसा क्या हो रहा है जिसके बाद इन दोनों के बीच सोशल मीडिया से लेकर संसद के अंदर तक जुबानी जंग छिड़ गई है। और कांग्रेस ने अब क्यों प्रधानमंत्री के खिलाफ विशेषाधिकार हनन की शिकायत भी दर्ज करा दी है। दरअसल लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी के खिलाफ भाजपा सांसद anurag thakur की टिप्पणी पर विवाद बढ़ता ही जा रहा है और इसी बीच नरेंद्र मोदी ने भी अपने ट्विटर पर राहुल गांधी को लेकर anurag thakur की टिप्पणी को शेयर कर दिया है, जिसके बाद बीजेपी और कांग्रेस के बीच राजनीतिक तकरार और ज्यादा हो गई है। और कांग्रेस सांसद और पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ स्पीकर को प्रिविलेज मोशन लाने के लिए पत्र लिखा है। आखिर ये पूरा मामला है क्या, तो चलिए हम आपको बताते हैं। राहुल गांधी ने लोकसभा में बजट पर चर्चा के दौरान निर्मला सीतारमण की हलवा सेरेमनी पर कटाक्ष किया था। उन्होंने कहा था कि भारत की आबादी का 70% से ज्यादा ओबीसी, एससी और एसटी है। हमने बजट की हलवा सेरेमनी की तस्वीर देखी है, इसमें ओबीसी, एससी और एसटी समुदाय का एक भी व्यक्ति शामिल नहीं था। राहुल गांधी ने जाति जनगणना कराने की भी मांग की थी। इसी बात को लेकर anurag thakur ने राहुल गांधी पर बिना नाम लिए पलटवार करते हुए कहा था कि आजकल कुछ लोगों पर जाति जनगणना का भूत सवार है, जिसको जाति का नहीं पता वो जाति जनगणना कराना चाहता है। anurag thakur के इस बयान के बाद से ही बीजेपी और कांग्रेस के बीच जुबानी जंग छिड़ी हुई है। anurag thakur ने संसद में राहुल गांधी पर भाषण देते हुए और भी ऐसे शब्दों का इस्तेमाल किया था जिस पर विपक्ष ने आपत्ति जताई थी और उस वक्त चेयर पर बैठे वरिष्ठ भाजपा सांसद जगदम्बिका पाल ने आश्वासन भी दिया था कि टिप्पणियों को कार्रवाई के रिकॉर्ड से हटा दिया जाएगा। ये मामला अभी शांत ही नहीं हुआ था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सदन के अंदर बिना एडिट किए anurag thakur के भाषण को अपने ट्विटर पर शेयर कर दिया है और साथ ही anurag thakur की तारीफें भी की हैं, जिसको लेकर अब कांग्रेस सांसद और पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी ने लोकसभा महासचिव को शिकायत सौंपी है। चरणजीत चन्नी ने नरेंद्र मोदी के खिलाफ विशेषाधिकार हनन की शिकायत दर्ज करा दी है। इस मामले को लेकर चरणजीत चन्नी ने कहा है कि कल बीजेपी सांसद anurag thakur ने अपने भाषण में बहुत सारे आपत्तिजनक शब्द बोले उनके आपत्तिजनक भाषण को loksabha speaker ने एक्सपंज कर दिया, मतलब हटा दिया था। स्पीकर ने जिस भाषण को हटाया है उसका प्रसार प्रचार नहीं किया जा सकता। लेकिन मैं हैरान हूं कि देश के प्रधानमंत्री ने भाषण के उसी हिस्से को ट्वीट करते हुए anurag thakur को शाबाशी दी है। इसलिए मैंने ब्रीच ऑफ प्रिविलेज मोशन दिया है, मतलब उनके खिलाफ विशेषाधिकार हनन की शिकायत दर्ज कर दी है। anurag thakur और प्रधानमंत्री को लेकर विपक्षी दलों ने लगातार इसको लेकर तीखी प्रतिक्रियाएं भी दे रहे हैं। इसी बीच कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी इस मुद्दे पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा है कि सदन में जाति पर व्यंग करना सही नहीं है। सदन में जाति नहीं पूछते, राहुल कौन सी जाति से हैं बीजेपी को पता है। सिर्फ अपमानित करने के लिए anurag thakur ने ऐसा बयान दिया। बीजेपी में बड़े नेताओं ने इंटरकास्ट शादियां की हैं तो पहले वो अपनी सूरत आईने में देखें। जाति पर बयान देना गलत है। पीएम ने भी ट्वीट कर दिया क्या जरूरत थी पीएम को ऐसा करने की। इसके अलावा भी मल्लिकार्जुन खड़गे ने इस मामले को लेकर और भी ट्वीट किए हैं। वैसे दोस्तों सोचने वाली बात तो यही है कि anurag thakur जाति के नाम पर सदन में भाषण दे रहे हैं, अपमानजनक शब्दों का इस्तेमाल भी कर रहे हैं और नरेंद्र मोदी उनकी प्रशंसा कर रहे हैं, उस भाषण को अपने ट्विटर पर शेयर कर रहे हैं। जो वाकई सोचने वाली बात है कि क्या इस तरह का काम एक प्रधानमंत्री को शोभा देता है? क्या वाकई इस तरह का काम एक प्रधानमंत्री को करना चाहिए? खैर दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है इस वीडियो पर? हमें अपनी राय जरूर दें और बाकी तमाम खबरों को देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।